Hi friends, different recipe with Nuri में आपका स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो आज हम बनाने वाले हैं आलू की सब्जी। तो इस सब्जी को बनाने के लिए हमने दो आलू लिए हैं। दो आलू से हम पूरे परिवार के लिए सब्जी बनाकर तैयार करेंगे और बहुत ही टेस्टी सब्जी बनती है। इस तरह से आप बनाएंगे मेरे बताए हुए तरीके से तो आप घर में आपके सब लोग बोलेंगे कि वही सब्जी दोबारा बनाओ और कोई पहचान भी नहीं पाएगा कि ये आलू की सब्जी इतनी टेस्टी बनती है कि सब वाह वाह करेंगे आपकी। तो उसके लिए हमें आलू को लेना है और इसे छील लेना है अच्छे से धोकर। आलू हमारे छिल गए हैं। अब हमें इन्हें धोकर ग्रेटर से इन्हें ग्रेट कर लेना है। इस तरह से हमें दोनों आलू ग्रेट कर लेने हैं। आलू हमारे किस चुके हैं। अब इन्हें हम पानी डालकर अच्छे से वॉश करेंगे, जिससे इनका जो स्टार्च होता है सारा निकल जाएगा। तो हमें तीन चार बार इन्हें अच्छे से वॉश करना है, जब तक इनका, जब तक पीला पानी निकलता रहेगा तो आपको पता चल जाएगा आलूओं को छूने से कि हाँ अब ये आलू हमारे साफ़ हो चुके हैं। तो इन्हें दोबारा से पानी डालकर अच्छे से धो लेना है और फिर से हमें चलनी में डालकर इन्हें छान लेना है। इसी तरह से हमें तीन चार बार ये प्रोसेस करना है। इससे हमारे जो आलूओं का सारा स्टार्च है वो निकल जाएगा और आलू हमारे एकदम साफ़ हो जाएंगे। तो इस तरह से हमें कर लेना है। देखिए अभी भी पानी हमारा गंदा निकल रहा है तो हम फिर से इनमें पानी डालकर और इन्हें धोएंगे। इस तरह से हमें धोना है दोबारा से इन्हें। इसी तरह से हमें इन्हें धो लेना है तीन चार बार, चार बार तो कम से कम धो ही लेना। और अब हम इसे छान लेंगे और इनका सारा पानी निकाल देना है, जो भी इसमें पानी होगा। अब इसे हम दोबारा से इसमें डालकर और इसमें पानी डालकर रखेंगे। अभी हमें ऐसे ऐसे नहीं रखना है, नहीं तो लाल पड़ जाएंगे आलू हमारे। इसमें पानी डालकर एक साइड रख देंगे और मसाला तैयार कर लेंगे। ये तीन चार प्याज ली है, अदरक है, लहसुन है, दो टमाटर हैं। इन्हें मिक्सर ग्राइंडर में छोटा छोटा डालकर पीस लेना है। ये देखिए मैं पीस के बताती हूँ। पिस गया मसाला। अभी हमने हल्दी, धनिया, मिर्ची वगैरह कुछ ऐड नहीं की है इसमें। तो इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं। ये मैंने थोड़ा मोटा मोटा रखा है मसाला, ज़्यादा बारीक नहीं करना है इस मसाले को, मोटा रखेंगे तभी टेस्टी बनेगा। अब ये आलू हैं हमारे, अब इन्हें हम छान लेते हैं और इनका सारा पानी निकाल देंगे। सारा पानी निकाल देना है हमें इसका। थोड़ा सा दबा लेंगे, इससे क्या सारा पानी निकल जाएगा। सारा पानी नहीं रहना चाहिए इनमें। इस तरह से दबा कर सारा पानी निकाल देंगे।
अब इस मिक्सर, मिक्सिंग बाउल में डालकर हम इन्हें आलूओं को निकाल लेंगे, सारे आलूओं को। और अब लिया है मैंने कटोरी में ये बेसन है, तो बेसन को अभी हम डालेंगे, तीन चार चम्मच डालेंगे और इन्हें मिक्स करेंगे। फिर हम देखते हैं और बेसन की अगर ज़रूरत होगी तो हम इसमें और ऐड करेंगे। सोडा लिया है छोटी आधी चम्मच और ये गरम मसाला है आधी चम्मच, वो इसमें मिक्स कर देना। अभी इसमें हमें नमक बिल्कुल मिक्स नहीं करना है, इसका इसका आपको ध्यान रखना है। अभी इसमें नमक मिक्स नहीं करेंगे, इन्हें अच्छे से मिला लेना है, इस तरह से मिक्स करना है। मैं हाथ से मिला रही हूँ, हाथ से अच्छे से मिल जाता है, चम्मच से अच्छे से मिलता नहीं है, इसलिए हाथ से मिला ले रहे हैं। ये देखिए कटोरी भरा बेसन इसमें पड़ गया है, क्योंकि आलू हमारे बड़े साइज़ के थे, तो इसमें मिक्स कर लेना है। अब हमारा परफेक्ट हो गया है मिश्रण। अब इसमें नमक नहीं डालना है, नमक हम उसी समय डालेंगे जब हम बनाने जाएंगे इसे, क्योंकि नमक से पानी छूटेगा तो हमारा मिश्रण गीला हो जाएगा, फिर अच्छे से बनेंगे नहीं। तो हम आज बनाने वाले हैं आलू के कोफ्ते। तो देखिए तेल हमारा गर्म हो गया है। तेल ना ज़्यादा गर्म होना चाहिए ना कम गर्म होना चाहिए, मीडियम तेल हमारा गर्म होना चाहिए। और गैस को भी हम मीडियम फ्लेम पे ही रखेंगे। तो इस तरह से अब हमें नमक डालना है। जब मिश्रण को बनाने चलते हैं तब इसमें नमक डाल लेना है। सॉरी मैं वो पार्ट दिखा नहीं पाई, वो कट हो गया पार्ट वो नमक डालते हुए, तो उसके लिए माफ़ी चाहती हूँ। जब आप बनाने चलेंगे तभी उसमें नमक डाल के मिक्स कर लेना, अपने स्वाद अनुसार नमक डाल लेना और मिक्स कर लेना। और इस तरह से गोल गोल बॉल बना के इसमें सेक लेंगे। गैस को हम तेज़ नहीं रखेंगे, क्योंकि तेज़ रखेंगे तो ऊपर से जल जाएंगे और पकेंगे नहीं अच्छे से। इसी तरह से हमें सेक लेना है, सारे डालते जाना है और सेकते जाना है। बहुत ही टेस्टी सब्जी बनकर तैयार होती है। आप एक बार बनाना तो कमेंट में बताना कि हाँ कैसी बनी है सब्जी। वही रोज़ रोज़ आलू की सब्ज़ी खाकर बोर हो जाते हैं, तो कुछ नया खाने का मन करता है। और घर में अगर सब्ज़ी नहीं है कोई भी तो आप इस तरीके से सब्ज़ी को बनाकर और एंजॉय कर सकते हैं। इन्हें हमें पलट पलट कर सेक लेना है ब्राउन होने तक। जब हमारे ब्राउन हो जाएंगे तो हम इन्हें निकाल लेंगे। अब हमारे सिक चुके हैं कोफ्ते, तो इन्हें हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में।
और मैं आपको दूसरी ट्रिक बताती हूँ, इससे आपको बनाने में आसानी होगी। तो आप पानी लेना एक कटोरी में और उसे हाथ पे लगाना और उसे गोल गोल करके डालना। देखिए इस तरह से ये कटोरी में पानी है, ये देखिए कटोरी में पानी रखा है, उसे मैंने हाथ पे थोड़ा सा लगाया और मिश्रण को रखा और हल्के हाथ से ऐसे गोल कर दिया और इसमें हम डाल देंगे। इस तरह से आसानी रहेगी बनाने में। इसी तरह से हमें सारे बना लेने हैं और सेक कर तैयार कर लेने हैं। ये देखिए इस तरह से करना है हमें, हल्के हाथ से इस हाथ से उस हाथ में हाथ से करके गोल करके इसमें डाल देना है। तो दोस्तों आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करना, शेयर करना, बेल आइकन ज़रूर पुश करना। और मेरे मेरे चैनल पे नए आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। इस तरह की वीडियो में नई नई रेसिपियों की आपके लिए लाती रहूँगी। इस तरह से हमें सारे बनाकर सेक लेना है। इसी तरह से सेक लेंगे, पलट पलट कर इनको चलाते जाएंगे बीच बीच में। सारे हमें इसी तरह से सेक लेना है। अब हमने इंडक्शन पे एक कढ़ाई रखी है, उसमें हम डालेंगे आधी चम्मच जीरा और आधी चम्मच राई। थोड़ी सी राई डालना है और इसे अच्छे से भून लेना है जीरे और राई को। तो जीरा और राई हमारा भुन गया है। हमने पिसा हुआ मसाला था जो हमारा, उसे हमने इसमें डाल दिया है और इसे अच्छे से भून लेना है। देखिए मसाला हमारा मोटा सा है, बारीक नहीं करना है। आप देख सकते हैं मोटा है हमारा मसाला। देखिए तेल छोड़ दिया है, हमारा मसाला भुन गया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे अपने मसाले। अब एक चम्मच हल्दी डालेंगे इसमें और एक चम्मच मिर्ची पाउडर और एक चम्मच धनिया पाउडर। आपको ज़्यादा कुछ मसाले भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, आप नॉर्मल तरीके से इस तरह से सब्जी बनाएंगे, बहुत ही टेस्टी सब्जी बनती है। मैंने कुछ मसाले को बॉईल करके या मतलब कुछ अलग तरीका नहीं बताया है, एकदम आसान तरीका बताया है इस सब्जी को बनाने का। देखिए इस तरह से हमारा मसाला भुन गया है।
तो अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। मसाला हमारा भुन चुका है तो इसमें हम पानी ऐड कर लेंगे और मिक्स कर लेंगे। तो थोड़ा सा पानी और करेंगे ऐड, क्योंकि अभी इसमें बॉयल आएगा तो थोड़ा बहुत पानी जलेगा भी, तो थोड़ा पानी और डालेंगे इसमें। आधे गिलास के करीब और पानी डाल दिया है। अब इसे पकने देते हैं, बॉयल आ जाएगा इसमें, फिर हम दिखाते हैं आपको। नमक डाल देना है स्वाद अनुसार और इसे पकने देना है इसी तरह से। अब देखिए बॉयल आ गया है। सब्जी की जो हमारी तरी होती है ना, ग्रेवी, वो पक चुकी है। अब इसे हमें इसमें कोफ्तों को डाल देना है और पाँच दस मिनट पका लेना है। इसे इसी तरह से पाँच दस मिनट पका लेंगे। उसके बाद हमें गैस बंद कर देना है। तो हमारे कोफ्ते पक चुके हैं, गैस बंद कर देते हैं और इस पर डाल लेंगे हम कटी हुई धनिया। अब कटी हुई धनिया हम डाल लेंगे इस पर। सब्जी हमारी बनकर तैयार है, बहुत ही टेस्टी। तो प्लीज़ आप भी इस तरह से बनाइए और खाइए और एंजॉय कीजिए। तो दोस्तों मेरा वीडियो पूरा देखने के लिए thank you दोस्तों। बाय बाय दोस्तों।